Hello guys, Aman this side. Welcome all to our YouTube channel. Hope you all are doing great. आज की इस वीडियो में कवर करेंगे हम कुछ बेसिक self defence मूव्स। तो चलो अभी चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अभी हम आपको एक्सप्लेन करेंगे कि मान लो किसी ने आपको आपके नेक से पकड़ रखा है, like like she is holding my neck और ये मुझे नीचे की तरफ पुल कर रही है। तो अभी आप नोटिस कर सकते हो कि मेरे और उसके पैर के बीच में सिर्फ एक स्टेप का डिस्टेंस है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हो। और एक और सिनेरियो, अगर वो ऐसे सिचुएशन में है तो आप उसकी लेग उठा के सामने वाले को नीचे गिरा सकते हो। लेकिन इस सिचुएशन में आप, आप अपना एक हाथ उसके बैक पे लेके आओगे, दूसरे हाथ से उसके नी को उठाना है और नीचे गिरा देना है।
लेकिन इस सिचुएशन में
इसके अलावा आप चाहो तो इसके साथ में नी अटैक दे सकते हो, एल्बो अटैक दे सकते हो, वो टोटली आपके ऊपर है कि आप कौन कौन सा अटैक दे सकते हो। तो अभी आपका एक हाथ उसकी कमर पे होएगा, दूसरे हाथ से उसके नी को उठा के आपको नीचे गिराना है। Now let's move on to second situation. तो अभी इस सिचुएशन में आप देखोगे कि किसी ने आपको कपड़ों से पकड़ रखा है, तो उस टाइम पे आप कैसे खुद को बचा सकते हो और सामने वाले को हर्ट करके उस सिचुएशन से बाहर आ सकते हो। मान लो अभी मैं इसके कपड़ों को ऐसे पकड़ रही हूँ, तो अपने ऑपोजिट हैंड से मेरा रिस्ट होल्ड करेगी सबसे पहले, फिर दूसरे हाथ से एल्बो जॉइंट से मेरे आर्म को नीचे की तरफ प्रेस करना है। अब मेरा पूरा का पूरा कंट्रोल उसके हाथ में है, वो चाहे तो एल्बो से थोड़ा प्रेशर देके मेरे शोल्डर को ब्रेक कर सकती है, एल्बो को भी ब्रेक कर सकती है। एंड सेकंड ऑप्शन है वो नी से डायरेक्टली वीक पॉइंट या डेथ पॉइंट पे अटैक दे सकती है। हिट वन टू। अब जितना एक्टिवली आप अटैक करोगे उसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितनी जल्दी उस सिचुएशन से बाहर आ सकोगे। तो आपको फास्ट अटैक देना है, जस्ट हिट हिट। तो मान लो इसने मुझे अब ऐसे कपड़ों से पकड़ रखा है, तो मेरे लिए बेस्ट वे क्या है कि मैं इस सिचुएशन से बाहर आ सकती हूँ। सबसे पहले अपने हाथ से उसको रिस्ट को होल्ड करो और इसे टर्न कर दो। जैसे ही आप टर्न करोगे, अब दूसरे हाथ को ऐसे निकालो और पीछे की तरफ टर्न हो जाओ। अब इसकी पूरी बॉडी आपके कंट्रोल में है, आप थोड़ा सा प्रेशर दोगे और वो नीचे गिर जाएगा। अब उसकी पूरी बॉडी आपके कंट्रोल में है, तो बेस्ट वे है कि यहाँ से डायरेक्टली एल्बो अटैक दो और या फिर डायरेक्टली पंच से अटैक देना उसके नेक पे, या फिर किक दे सकते हो। सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है। जब भी बंदा आपके कंट्रोल में तो बहुत सारे पावरफुल हिट दो और उस सिचुएशन से भाग जाओ, ताकि वो इंसान आपको फिर से चेज़ ना कर सके। That's all for today's video. इस वीडियो में हमने कुछ बेसिक मूव्स कवर किए हैं। उन मूव्स को जितना को जितना हो सके अपने फैमिली के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में प्रैक्टिस करो।
उन मूव।
मैं नहीं चाहती हूँ कि कभी भी किसी को भी इन मूव्स की ज़रूरत पड़े। In extreme case be prepare for anything.
अगर आप इस चैनल पे नए हो तो do subscribe my channel now and press that bell icon so that you will get notification for upcoming videos. See you soon in the next video. Till then, stay safe, stay alert. Bye bye.